जैसा कि आप सभी ने डिसाइड किया है इस सीजन सोलो में rank push करने का, तभी आप सभी ने इस वीडियो में क्लिक किया है। सोलो में rank push करना सबसे इजी और बेस्ट है, क्योंकि इसमें आप बहुत बहुत इजीली और दूसरों से जल्दी ग्रैंड मास्टर कर सकते हो। अगर इस वीडियो को लास्ट तक आप पूरी देखते हो तो ये मेरी गारंटी है कि आपका इस सीजन ग्रैंड मास्टर होने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि आज के इस वीडियो में ऐसी बारह खतरनाक टिप्स देने वाली हूँ, इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। और आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना, क्योंकि 15 के फैमिली के हम बहुत ज्यादा क्लोज हैं। और सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं एक छोटे से इंट्रो के बाद। Welcome back guys, I hope आप सभी मस्त और मजे में होंगे। गाइस जैसा कि आपको पता होगा, एक जन को बीआर का न्यू सीजन आ रहा है। मुझे पता है आप लोगों में से काफी लोगों के पास अपनी स्क्वाड नहीं होगी और आप लोग सोलो में पुश करना चाहते हो।
बात तो सही है।
तो मैं इस वीडियो में आपको एक फुल सोलो गेम प्ले दिखाऊंगी और कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स एंड ट्रिक्स भी शेयर करूंगी, जिससे आप हर मैच इजीली बूया कर सकते हो। वैसे तो यूट्यूब पर सोलो रैंक पुशिंग की काफी सारी वीडियोस अवेलेबल है, पर उसमें से ज्यादातर टिप्स एंड ट्रिक्स वीडियोस ऐसे क्रिएटर की होंगी जो खुद कभी ग्रैंड मास्टर नहीं गए हो। पर गाइस आपको पता होगा सीजन के स्टार्टिंग में मैं खुद सोलो में rank push करती हूँ और मैं इस बार भी सोलो में ही rank push करूंगी।
क्या बात है, क्या बात है, चलिए।
चाहे तो आप इस सीजन भी मेरी प्रोफाइल चेक कर सकते हैं। Point number one, perfect character skill combination, pet skill and load out.
यहाँ
मैं थ्री टाइप के कैरेक्टर स्किल कॉम्बिनेशन बताऊंगी, अगर वो आपको यूजफुल लगते हैं तो आप उसको लेके खेल सकते हो, वरना आप अपने अकॉर्डिंग भी खेल सकते हो जिसमें आप कंफर्टेबल हो वैसा खेलो।
लो।
Character skill combination number one जो सेफ खेलना पसंद करते हैं उनके लिए होने वाला है। एक्टिव स्लॉट में आपको डिमिट्री कैरेक्टर का यूज करना है और पैसिव में सोनिया, नारी और मारो का, जिससे होगा क्या, जब भी हम फाइट लेंगे अगर गलती से हम डाउन हो जाते हैं तो सोनिया एक्टिव होते ही हमें खुद को पैक कर लेना है और डिमिट्री लेना है।
है।
नारी आपकी वॉल को अंबुजा सीमेंट की शक्ति देगी, जिससे आप इजीली रिवाइव हो जाओगे और आपको जीवन दान मिल जाएगा।
का।
मारो से आपका डैमेज थर्टी परसेंट तक बढ़ जाएगा, जिससे आप एनिमीज को ज्यादा डैमेज दे पाओगे। बात करते हैं कैरेक्टर कॉम्बिनेशन टू के बारे में, जो प्राइमरी रशर्स के लिए होने वाली है। इसमें आपको एक्टिव में होमर, पैसिव में एंटीनो, वुल्फ्रा और हयातो का यूज करना है, जिससे आप वन we one की शॉर्ट रेंज फाइट को इजीली विन कर सकते हो।
जो सामने वाले बंदे को 25 का डैमेज देगी और सामने वाले बंदे की मूवमेंट स्पीड को 60 percent at rate of fire को 35 परसेंट कम कर देगा एंड तीनों आपको एक्स्ट्रा 40 शील्ड पॉइंट देगा। वुल्फ्रा आपके हेड का डैमेज 30 परसेंट कम कर लेगा और आपका हेडशॉट का डैमेज 30 परसेंट तक बढ़ा देगा। और हयातो जब आपकी एचपी कम होगी आपका डैमेज को बढ़ा देगा। अब बात करते हैं हमारे लास्ट कैरेक्टर कॉम्बिनेशन के बारे में जो असॉल्टर्स के लिए है। इसमें आपको एक्टिव में आइरिस और पैसिव में लुकेटा, एंड्रियो एंड मारो का यूज करना है। आइरिस से आप वॉल के आर पार डैमेज दे सकते हैं, लोकेटा आपकी एचपी को 250 तक बढ़ा देगा, एंड्रियो आपके वेस्ट को कम डैमेज होने देगा एंड आपको वेस्ट बूस्टर का यूज करना है, आपकी एचपी को 30 बढ़ा देगी। एंड ज्यादा से ज्यादा आपको इनहेलर कलेक्ट करना है जो शॉर्ट रेंज फाइट और जोन से बाहर आने में आपको हेल्प करेगी। स्किल में आपको रॉकी का यूज करना है जिससे आपका एक्टिव कैरेक्टर जल्दी चार्ज हो जाएगा और आप उनको ज्यादा से ज्यादा बार यूज कर पाओगे।
You are right bro.
Load out में हमेशा पॉकेट मार्केट का यूज करना है। स्टार्टिंग के दिनों में बीमा शक्ति और फैक्ट्री के ऊपर बंदे उतरते हैं।
आप
लोगों के पास पॉकेट मार्केट रहेगा जिसमें फ्री में एम पी फाइव मिलती है, जिससे आप इजीली किल्स कर सकते हो। और पॉकेट मार्केट में इन्फो बॉक्स देखने मिलेगा जिससे नेक्स्ट जोन का पता चल जाता है, तो आप सभी के लिए जोन रोटेशन आसान हो जाएगा। एंड उसमें पोर्टल भी मिलता है जिसको लास्ट जोन में यूज करके एनिमीज को शॉक करके अच्छे खासे किल निकाल सकते हो।
क्या बात है सर, क्या बात है sir।
Point number two, use high damage weapons like long range में आप ओम, S V D, S K S, A C eighty, M fourteen three level वाली पैराफल ये सब गन यूज कर सकते हो। और इन सब के साथ आपको साइलेंसर यूज करना है वरना आपके साथ थर्ड पार्टी हो सकती है। शॉर्ट रेंज में आप Bizon, charge buster, M ten three chip, Trogon ये सारी गन्स यूज कर सकते हो।
Not bad, not bad.
Point number three, always take decent drop location. आपको ऐसी जगह उतरना है जहां आपको अच्छी खासी लूट मिल जाए। आपको हमेशा क्लैश लैंडिंग को अवॉइड करना है। I know अभी के टाइम में हम स्टार्टिंग में मर जाते हैं तो ऑटो रिवाइवल का ऑप्शन अवेलेबल है, बट हमको फाइट नहीं लेनी है स्टार्टिंग में, क्योंकि रिवाइव होने के बाद आप जहां भी जाओगे आपको एनिमीज देखने मिलेंगे। पूरा मैप आपके पास अच्छी लूट नहीं होगी, इसलिए क्लैश लैंडिंग मत लो, जितना हो सके अवॉइड करो। हमारा एम यहाँ ग्रैंड मास्टर करने का है, ना कि टाइम पास या माइनस खाने गए हैं।
सही बात।
इसलिए ऐसी जगह उतरो जो प्लेन पाथ से दूर हो। ज्यादातर आप लॉन्च पैड या गाड़ी के पास जाके दूर जाके सेफ लूट कर पाओ जहां आपको बंदे ना मिले। Point number four, always check location before entering and holding any area. कभी भी आप किसी जगह कैंप करने की सोच रहे हो तो हमेशा आपको उस घर को पूरा चेक करना चाहिए, क्योंकि एनिमीज भी स्टार्टिंग में कैंप करते हैं, इसलिए आपको हमेशा हेडफोन या ईयरफोन के साथ खेलना चाहिए, जिससे कोई भी बंदा आपके कंपार्टमेंट में कैंप कर रहा है या आपके ऊपर रश कर रहा हो तो आपको पता चल जाएगा।
Point number five, don't die for kills, maintain position. देखो आप में से ज्यादा बंदे यही गलती करते हैं, किल्स के लिए मर जाते हैं। आपको लग रहा है आप सामने वाले बंदे को इजीली मार दोगे, आप उसको मार भी दोगे, लेकिन सोलो में थर्ड पार्टीज बहुत ज्यादा होती है।
आप तो
उस बंदे को मार देंगे लेकिन कोई दूसरा बंदा आपको मार जाएगा, इसलिए कभी आपको फाइट ओपन में नहीं लेनी है, प्रॉपर कवर में आपको फाइट लेनी है।
का
I know kills की भूख हम सभी को रहती है, लेकिन आपको स्टार्टिंग में फाइट नहीं लेनी है।
I
पहले आपको टॉप ट्वेंटी निकालना है, फिर पूरे कॉन्फिडेंस के साथ फाइट लेनी है। फाइट लेने से डरना नहीं है आपको, उसके साथ बुया में भी फोकस रखना है।
फाइव आप है।
हमेशा जोन टू जोन मूव करना है, कभी बीच में नहीं जाना है, वरना वहाँ आपको चारों तरफ से पड़ेगी। Point number six, stay confident in one v one fight. कभी आपको ये नहीं सोचना है सामने वाले बंदे के पास अच्छी वेपन है, अच्छी स्किन्स है, बिल्कुल सोचना ही नहीं है। पूरा गेम आपके कॉन्फिडेंस का है। स्किन्स भी मैटर करती है, बट कॉन्फिडेंस नहीं तो विदाउट स्किल वाले बंदे से भी मर जाओगे, और कॉन्फिडेंस है तो लो डिवाइस हो विदाउट स्किन भी आईफोन वाले बंदे को इजीली किल कर सकते हो, चाहे उसके पास कितनी अच्छी स्किन हो, हमेशा कॉन्फिडेंस होना चाहिए।
एक
कि बंदा मारना है कोई दिक्कत नहीं है, आराम से होल्ड करो, टाइम लो, अंधा पुश मत करना कभी। Point number seven, use your all utilizes while pushing on enemies. जब भी आप किसी बंदे पर रश करते हैं तो आपके पास जितना भी grenade, flash freeze, land mine है सबको फेंक दो, उससे ये सब आपको उस एनिमी को किल करने के बाद वापस मिल जाएगा।
उस इस
इससे सामने वाले एनिमी का कॉन्फिडेंस लो हो जाता है एंड सामने वाले का कॉन्फिडेंस को लो करके फिर आप पूरे कॉन्फिडेंस के साथ पुश करो। Point number eight, always carry self revival injection, जिसको हॉरिस लाइन भी बोलते हैं। अगर ये चीज आपके पास है तो आप लोग वापस जिंदा हो सकते हो।
जितना
ना हो सके एनिमी से लॉन्ग रेंज पे फाइट लो, क्योंकि अगर डाउन हो जाते हो तो यही चीज आपको माइनस होने से बचा सकती है।
इस
इसलिए किसी भी गेम में मिस नहीं करना है, गेम में जाते ही इस चीज को आपको ढूंढना है, जो आपको पिंक वेंडिंग मशीन या एयर ड्रॉप से इजीली मिल जाएगा।
है। का
Number nine, always carry glow melter and smoke grenade.
आप
में से मोस्टली बंदे इन चीजों को इग्नोर करते हो जो बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट होती है।
लास्ट
लास्ट जोन में सारे बंदे जोन को होल्ड करते हैं।
आप
डैमेज देने के बाद ग्लो मेल्टर फेंक कर आप रश कर सकते हो, और शॉर्ट में रश करते टाइम नीला वाला इनहेलर मार लेना जो आपके मूवमेंट स्पीड को बढ़ा देगा।
और
और सेम सामने वाला बंदा आपके ऊपर इस तरह से रश करे तो आपको स्मोक ग्रेनेड को प्रॉपर यूज करके वहां से बैक निकल जाना है। स्मोक ग्रेनेड को यूज करने में कंजूसी नहीं करनी है, क्योंकि एक बंदे को किल करोगे उस पर आपको ये चीज अवेलेबल मिल जाएगी, सो जितना हो सके यूज करो। Point number ten, take breaks. Solo में बंदे काफी बोर हो जाते हैं, डिप्रेस हो जाते हैं। दो तीन मैच खेलने के बाद शॉर्ट ब्रेक ले लो, फिर एक सी एस आर वगैरह खेलो, उससे क्या आपका माइंड फ्री रहेगा और आपका फायर पावर बना रहेगा। Point number eleven, always stay motivated, don't quit. देखो गाइस, अगर आप पुश कर रहे हो आपको कभी हार नहीं माननी है, आपको ग्रैंड मास्टर करना है। अगर एक दो माइनस से हार मान जाओगे तो ये कोई बात नहीं होती, जितने भी रीजन वाले प्लेयर हैं उनके साथ भी ऐसा होता रहता है, वो भी लाइन करते मर जाते हैं बट वो हार नहीं मानते, जल्दी वापस खेल के अपना माइनस रिकवर कर लेते हैं।
वो कब
कभी गिव अप नहीं करना है, अगर आपका ज्यादा ही माइनस हो रहा है तो आपको थोड़ा ब्रेक लेना है, फिर उस दिन गेम नहीं खेलना है। डेली अगर आप 300-500 का भी प्लस करते हो इजीली आप ग्रैंड मास्टर पहुंच जाओगे।
इस एंड
अवतार बैनर भी निकाल लोगे ग्रैंड मास्टर का, क्योंकि ग्रैंड मास्टर पूरे 8000 लोगों का होता है।
पॉइंट
नंबर 12 बोनस टिप, अपना कलेक्शन पैक और गेम रिकॉर्डिंग ऑफ करके खेलो। कलेक्शन पैक डिलीट करने से सामने वाले बंदों का ड्रेस और गन स्किन नहीं दिखेगी, इससे आपका कॉन्फिडेंस कम नहीं होगा।
Ishi
और साथ में कलेक्शन पैक के साथ गेम रिकॉर्डिंग ऑफ करने से फोन पे भी कम लोड पड़ेगा, फोन की परफॉर्मेंस डाउन नहीं होगी और लैग फ्री गेमिंग कर पाओगे।
का के
सो, यही कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स थे। अगर आप भी चाहते हो कि मैं भी इस सीजन rank push करूं, 500 लाइक का टारगेट है, आप सभी जल्दी से कंप्लीट करा दो। फिर मैं प्ले एंड एक्सप्लेन की सीरीज अनाउंसमेंट करूंगी। हर एपिसोड में आप देख पाओगे मैं कैसे प्लस करती हूँ, क्या स्ट्रेटेजी का यूज करती हूँ, डेली कितना प्लस करती हूँ और कितना माइनस खाती हूँ।
अब
अभी के लिए आप सभी को अलविदा, मिलते हैं जल्दी एक और न्यू एंड इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। और आप सभी को all the best. Comment section में बताना कौन-कौन पुश कर रहा है ये सीजन।
अब अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पार्क में स्टंट्स मारने जाना है। बाय।